हाई फ्रेंज आपको तो पता ही है हम नेचर से बहुत दूर एक कॉंग्रिट जंगल में रह रहे हैं पर मैं इसमें एक चीज एड़ करना चाता हूँ इस जंगल के आसपास एक अद्रुश्य जाल लगा हुआ है और वो है इलेक्ट्रो मेगनेटिक रेडियेशन का जाल जरा सोचिए 20 साल की इस टेक्नोलोजिकल डिवलप्मेंट ने हमारे एज को बढ़ाने के बजाए उल्टा 20 साल कम कर दिया है मोबाइल फोन्स, टैब्स, लेप्टॉप्स, माइक्रोवेब ओवन्स और अब तो ये LED लाइट फिटिंग्स ये सारी चीज़े बहुत अद्तक इलेक्रो मेगनेटिक रेडियेशन से मिट करती है आप लोगोंने कई सारे सोचल एक्टिविस्ट, सेलिब्रीटीज, न्यूस पेपर्स, न्यूस चैनल्स में इन रेडियेशन के बारे में सुना या पढ़ा होगा पर शायद कभी इन रेडियेशन को अपने नजरों से नहीं देखा होगा तो आईए पहले हम इन रेडियेशन को देखते हैं तो देखा आपने ये रेडियेशन कितने स्ट्रॉंग होते हैं और इनका रेडियेश कम से कम 2-3 फीट का होता है छोटे बच्चे, प्रेगनेट विमेंज और बिमार लोगों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है इसलिए तो डॉक्टर हमें, जब हम बिमार होते हैं, तब इन मोबाइल फोन्स और लैप्टॉप से दूर रहने की सला देते हैं अब हम इन गैजट्स को यूज करना छोड़ तो नहीं सकते हैं पर कुछ प्रिकॉशन्स तो ज़रूर ही ले सकते हैं जैसे मोबाइल और लैप्टॉप को चार्ज करते वक्त तो बिल्कुल ही यूज ना करें रात को सोते वक्त इन डिवाइसिस को अपने शरीर से कम से कम 2-3 फीट दूर रखें 18 साल से कम के बच्चे और प्रेगनेंट विमेंस इन डिवाइसिस को सिर्फ जरुरत पढ़ने पर ही यूज करें मोबाइल यूज करते वक्त हमेशा येर फोन्स का इस्तमाल करें कई सारे फोन्स के यूजर मैन्यूल में यह तक लिका है कि यूज डिवाइस 6-8 इंचे अवे फ्रॉम यूर बॉड़ी लैप्टॉप्स को कभी भी अपने लैप पर या बॉड़ी के पास रख कर यूज ना करें मैं मेरे एक क्लाइन के गर रेडियेशन टेस्ट के लिए गया था और वहां मैंने क्या देखा कि उनकी 16 साल की बेटी बेड पर सोते हुए लैप्टॉप्स को अपने चेस्ट पे रख कर यूज कर रही है नो डाउट पिछले कुछ सालों में कैंसर और हार्ट अटेक के केसिस तीन गुना क्यू बढ़ गए है और रेडियेशन इसका एक मुख्य कारण है रिसर्च ने भी ये प्रूव किया है कि इन गैजट्स को अगर हम 10 से 15 मिनिट अपने बॉडी से कनेक्टेट रखते हैं तो वहां का टेंपरेचर कम से कम 2 डिगरी बढ़ जाता है मैंने कई सारे रेडियेशन अवेरनेस प्रोग्राम्स किये हैं और जहां कहीं पर भी मैं जाता हूँ हर जगा पर पैरेंस की यही कम्प्लेंड होती है कि हमारे बच्चे हमारी सुनते नहीं और पूरा-पूरा दिन मोबाइल और लैप्टॉप्स पे लगे रहते हैं तब मेरा उनको एक ही आंसर होता है कि जब तक वो लोग ये रेडियेशन को देखेंगे नहीं तब तक समझेंगे नहीं मैं बस इतना ही चाता हूँ कि जो लोग पूरा-पूरा दिन मोबाइल पर लगे रहते हैं मोबाइल फोन्स को अपने तक्ये के नीचे रख कर सोते हैं और लैपटॉप्स को अपने लैप पर या अपने बॉडी पर रख कर यूज़ करते हैं वो बस ये वीडियो देखें और अपने आपको और आने वाली जनरेशन को इन खतरनाक रेडियेशन से बचा सकें तो प्लीज इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि हमारे देश का हर व्यक्ति इसे देखे और अलर्ट हो जाए ठैंक यू एंड गुडबाइ फिंस मैं आसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए होगी और आप समझ चुते होगे कि ये हमारे लिए कितना हामफुल है तो मुझे आसा है कि आपको ये वीडियो पसंद आभी अगर आपको पसंद आए हो जो तो लाइक किजिए कोमेंट किजिए और स्या किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूने दूनिया को खुद से अलग करके रख लूंगा तुझे को में हग करके